गाइज, आजकल के एयर कंडीशनर के रिमोट के ऊपर कई सारे अलग अलग बटन्स होते हैं। अब ये सैमसंग विंडफ्री का रिमोट ही देख लीजिए, इसके ऊपर आपको मिल जाते हैं कई सारे कन्वर्टेबल मोड्स, ओवरक्लॉकेबल कंप्रेसर और विंड फ्री मोड तो है ही। गाइज, ये जो मोड्स होते हैं ये इसलिए होते हैं ताकि आपका जो कंफर्ट लेवल है उसको बढ़ाया जा सके। लेकिन गाइज, मैं ये देखता हूँ कि लोग जो है अक्सर गलत मोड के अंदर जो है ये एसी चलाते हैं। कंफर्ट तो भूल जाइए, आपके बिजली का जो बिल है ये बढ़ सकता है। तो गाइज, आपकी हेल्प करने के लिए मैंने जो है आज का ये वीडियो बनाया है। I can understand कि जो वीडियो है वो काफ़ी बड़ा है, थोड़ा सा टाइम निकाल के देखिए, काफ़ी मज़ा आने वाला है। And I can guarantee it कि ये जो सैमसंग के रिमोट है ना, यूज़ करने में आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्सपर्ट बन जाएंगे। तो आइए फटाफट से आज का जो ये वीडियो है इसको लॉन्च करते हैं।
दोस्तों आइए एसी को ऑन करते हैं using this red power button. तो ये जो एसी है ये ऑन हो चुका है और बाय डिफ़ॉल्ट जब ये ऑन होगा तब ये 24 डिग्री सेल्सियस और कूल मोड के अंदर चलेगा। जो फ़ैन स्पीड है वो बिल्कुल फुल के ऊपर रहेगी। आइए using this particular grey button मैं फ़ैन स्पीड को जो है वो थोड़ा सा कम कर देता हूँ ताकि बात करने में हमें आसानी हो और जो शोर है फ़ैन का वो कम आए। वैसे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ इस तरह का जो लाल बटन है ये आपके पास में भी होता है, इसको कहते हैं सब्सक्राइब का बटन। और उसके ही पास में एक ग्रे या ब्लैक कलर का जो बटन है वो होता है, उसे कहते हैं लाइक बटन। इन बटन्स का आप भी इस्तेमाल कीजिए, हमें काफ़ी अच्छा लगेगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आ गया है सबसे डिफ़ॉल्ट हमारा सबसे फेवरेट चहीता कूल मोड, जिसके अंदर जो ठंडी ठंडी हवा है वो एसी में से आती है। और ये जो कूल मोड है इसके अंदर हमें कई सारे जो बेसिक फीचर्स हैं ये एक्सेसिबल हो जाते हैं। जैसे ये टेम्परेचर का यहाँ पे बटन दिया हुआ है, तो इससे जो टेम्परेचर है ये आप बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। एंड गाइज एसी के साथ में नंबर वन कंप्लेंट जो है वो दिया जाता है कि सर एसी चलाने में मज़ा बहुत आता है, लेकिन बाद में जब बिल हमारे सामने प्रेजेंट किया जाता है तो ये जो कंप्लीट हमारी जो मज़ा है ये किरकिरा हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं रिकमेंडेड सेटिंग जो है वो आपको देना चाहता हूँ। जब भी आप एसी को कूल मोड के ऊपर चलाएँ, my recommendation would be 25 और हो सके तो 26, 27। मैं पर्सनली 27 चलाता हूँ, 26 एक बहुत अच्छा कॉम्प्रोमाइज़ है। इसकी वजह से क्या होगा कि आपके जो बिजली का बिल है ये भी कम आएगा और साथ में जो आपका रूम है उसमें एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट जो है ये बना रहेगा। तो कूल मोड के अंदर आपको मिलते हैं टेम्परेचर के बटन, इसके अलावा आपको मिलते हैं स्विंग के बटन। तो दोस्तों ये जो मेरा मॉडल है, जो ये सैमसंग का जो विंडफ्री एसी है, ये मैंने फोर वे स्विंग के साथ में लिया है। तो यहाँ पे एक ये जो स्विंग है ये अप एंड डाउन वाला स्विंग है और एक जो है ये लेफ़्ट टू राइट स्विंग है। तो ये देखिए मैं आपको इनको ऑन ऑफ करके बताता हूँ। एक्चुअली जो स्विंग जो थे वो मेरे चल रहे थे, तो अभी जो वो स्विंग है वो बंद हो गए। तो आइए यहाँ पे हम अप एंड डाउन स्विंग लगाते हैं। और मेरा जो दूसरा कैमरा है उसके ऊपर आप इसका जो इफ़ेक्ट है ये देख पा रहे होंगे, जो स्विंग फ्लैप है उसका मूवमेंट स्टार्ट हो गया है। और ये जो बटन है ये left and right swing engage करता है। तो अंदर छोटे-छोटे जो है प्लास्टिक के स्विंग फ्लैप्स होते हैं ब्लैक कलर के, जो लेफ़्ट से राइट जो हवा है इसको सर्कुलेट करते हैं। तो दोनों भी जो स्विंग फीचर है वो हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छे स्विंग फीचर हैं। वैसे दोस्तों इसके अंदर कोई मल्टी लेवल स्विंग जो है वो मुझे नहीं मिला है, विच इज़ सरप्राइजिंग, क्योंकि मेरा जो दूसरा एसी है वोल्टास का, उसके अंदर जो है मल्टी लेवल स्विंग भी था। तो मल्टी लेवल स्विंग इसमें नहीं है। और अगर आप जानना चाहते हैं आपके पास में अगर कोई और एसी है तो मल्टी लेवल स्विंग जो है वो उसमें हो सकता है। तो वोल्टास के एसी का जो गाइड है वो ऑलरेडी मैंने बना रखा है, डिस्क्रिप्शन या फिर जो आई बटन है उसको जाके चेक करें। तो दोस्तों ये हो गया टेम्परेचर, ये हो गया स्विंग के हमारे ऑप्शन। इसके बाद में हम आते हैं फ़ैन स्पीड, क्योंकि जो कूल मोड है उसके अंदर हम फ़ैन स्पीड को जो है चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अभी जो फ़िलहाल फ़ैन स्पीड है वो सेकंड के ऊपर चल रही है। मैं इसको बढ़ा सकता हूँ, इसको मैं थर्ड पे ले जा सकता हूँ, फोर्थ पे ले जा सकता हूँ। उसके बाद में ये ऑटो पे चले जाता है और यहाँ पे जो है ये सबसे स्लोएस्ट फ़ैन स्पीड के ऊपर चला जाता है। मैं जनरली स्लो यूज़ करता हूँ क्योंकि सफिशेंट होता है और जो शोर है वो इसमें कम होता है। तो दोस्तों ये बेसिक चीज़ें हमने समझ ली। अब कूल मोड के अंदर जो है वो कई सारी एडवांस चीज़ें आपको मिलती हैं। For example wind free mode मिलता है आपको, कन्वर्टेबल मोड मिलता है आपको, टाइमर मिलता है। तो ये जो सारी एडवांस चीज़ें हैं इसके लिए हम जो कूल मोड है उसके ऊपर एक बार फिर से आगे आएंगे। तो अभी हम जो मोड है इसको चेंज कर लेते हैं और अभी हम चल जाते हैं नेक्स्ट मोड के ऊपर। तो नेक्स्ट मोड जो यहाँ पे मिलता है दोस्तों ये मिलता है ड्राई मोड। अब ड्राई मोड की जो मालूमात है वो कई लोगों को नहीं है और मानसून सीज़न के दौरान जो है लोग कई बार जो एसी है उसको कूल मोड में चलाते हैं। दोस्तों मानसून का जो महीना होता है, खास करके जो जून जुलाई का जो महीना होता है, उसमें ऐसा होता है कि बाहर गर्मी तो इतनी नहीं होती, लेकिन जो एयर है उसमें ह्यूमिडिटी इतनी ज़्यादा होती है, मॉइस्चर इतना ज़्यादा होता है कि हमारी जो स्किन है ये चिपचिपी हो जाती है, स्टिकी हो जाता है। और ऐसे दौरान पे जब हम ये ड्राई मोड का इस्तेमाल करेंगे तो हमें जो कंफर्ट है वो डेफिनेटली ज़्यादा मिलेगा। अब यहाँ पे थैंकफुली जो सैमसंग का जो ड्राई मोड है दोस्तों ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि ड्राई मोड के साथ में आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, देखिए आप टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो आपके प्रेफरेंस के हिसाब से आपको टेम्परेचर, मान लीजिए वो ठंडक है पहले से, टेम्परेचर की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है हमें कूलिंग की, तो हम 27 पे चलाएंगे। तो इससे क्या होगा, कंफर्ट बना रहेगा, आपको ठंडी नहीं बजेगी और साथ में जो आपका जो बिजली का बिल है ये कमाएगा। So this is very good. इसके साथ में आप स्विंग यूज़ कीजिए। दोस्तों दूसरे मैन्युफैक्चरर्स जो हैं उनको सैमसंग से सीखना चाहिए, क्योंकि मैं अक्सर देखता हूं कि जो ड्राई मोड है ये बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड होता है और इसमें कोई भी ऑप्शन काम नहीं करता, टेम्परेचर काम नहीं करता, स्विंग काम नहीं करता और कुछ आप नहीं कर सकते। तो ये जो है सैमसंग ने यहाँ पे जो फैसिलिटी है वो बहुत अच्छी दी है। आप टेम्परेचर जो है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, स्विंग्स यूज़ कर सकते हैं। हालांकि ये जो फ़ैन है, फ़ैन यहाँ पे चेंज नहीं होगा, फ़ैन जो है वो ऑटो पे भी रहेगा।
और मैं आपको एक सीक्रेट बताऊं, देखिए आप ड्राई मोड को विंड फ्री में भी डाल सकते हैं। मतलब इसका जो स्विंग फ्लैप है ये बंद हो जाएगा और विंड फ्री मोड के साथ में आप ड्राई मोड को कंबाइन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी चीज़ है, अगर आप जो बारिश के दिन है उसमें आप इसको यूज़ करेंगे और यूज़ करने के बाद में आप मुझे कमेंट लिख के बताएंगे कि आपका जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहा। तो ये है ड्राई मोड। अब ड्राई मोड का जो वर्किंग है वो मैं आपको थोड़ा सा इन शॉर्ट बता देता हूँ कि यहाँ पे होता क्या है। दोस्तों जो ड्राई मोड है, जैसे कि नाम दर्शाता है कि ये हवा को ड्राई करता है। अब ये जो ड्राई मोड है इसके अलग अलग नाम होते हैं। कई एसी के अंदर मानसून मोड कहा जाता है, कई एसी के अंदर डीह्यूमिडिफिकेशन मोड कहा जाता है, कुछ एसीज़ के अंदर एंटी मॉइस्चर मोड कहा जाता है। तो इस तरह से जो है वो इसके नाम होते हैं। बाकी इनका सबका जो काम करने का तरीका है वो लगभग सेम ही होता है। आपका जो एसी का जो कंप्रेसर है उसको धीरे धीरे जो है कम स्पीड के ऊपर चलाया जाता है और आपका जो फ़ैन स्पीड है उसको भी बिल्कुल स्लो के ऊपर डाल दिया जाता है। देखिए हम जो फ़ैन स्पीड है उसको यहाँ पे बढ़ा नहीं पा रहे हैं, तो ये जो है बिल्कुल कम स्पीड के ऊपर ही चलता है। और इस तरह से जो ये बिहेवियर है इसका जो रिज़ल्ट है वो होता है आपके एसी के अंदर जो एवेपोरेटर कॉइल है, ये कॉइल काफ़ी ज़्यादा चिल होता है और आपके एयर का जो भी मॉइस्चर है, जो नमी है, ये उस कॉइल के ऊपर जाके कंडेंस होती है और बाद में वो जो कंडेंसेट है उसको ड्रेन पाइप के साथ में बाहर निकाल दिया जाता है। तो इस तरह से आपके रूम के अंदर जो एडिशनल मॉइस्चर है, जो चिपचिपाहट है, उसको बाहर निकाल दिया जाता है और आपका रूम जो है काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है due to the use of dry mode. तो आप लोग अगर अभी तक मानसून के अंदर कूल मोड यूज़ कर रहे थे तो एक बार ड्राई मोड जो है उसको यूज़ करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों ये हो गया ड्राई मोड। आइए अभी हम चलते हैं इस नेक्स्ट मोड के अंदर and the next mode here is fan mode. मैं यहाँ पे विंड फ्री से जो है बाहर निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों ये जो है फ़ैन स्पीड जिस तरह से नाम दर्शाता है, यहाँ पे हमारे एसी का जो सिर्फ इंडोर ब्लोअर मोटर है सिर्फ वही चलाया जाता है। तो आपका जो कंप्रेसर है ये ऑफ हो जाता है, कंप्रेसर शट डाउन हो जाता है। एक तरह से आपका जो आउटडोर यूनिट है वो बंद हो जाता है और सिर्फ आपके रूम के अंदर जो हवा है, जो एयर है, उसको सर्कुलेट किया जाता है। और दोस्तों मैं जनरली देखता हूँ कि लोग जो हैं ये फ़ैन मोड चलाने से डरते हैं क्योंकि उनको इसके बारे में सही मालूमात नहीं होती और लोगों को जो है ऐसा वहम होता है कि फ़ैन मोड अगर हम लगाते हैं एसी में तो बिल्कुल एसी जो है कूल मोड में चलाने की के हिसाब से जो तगड़ा बिल है, मतलब जो हेवी बिल है वो हमें आ जाएगा। तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं होता। हमने जो ये फ़ैन मोड है इसको बाकायदा जो है मेजर किया है और आप अगर देखना चाहते हैं कि फ़ैन मोड जो है उसका पावर कंजम्पशन कितना होता है, आप आई बटन या डिस्क्रिप्शन के अंदर इसका जो डेडिकेटेड वीडियो है पावर कंजम्पशन का वो जाके देखिए। आई गारंटी इट कि वीडियो देखने के बाद में आपको ये जो फ़ैन मोड है ना, इससे आपको प्यार हो जाएगा। This is a very good mode. तो फ़ैन मोड के अंदर क्या क्या मिलता है वो देखते हैं। तो फ़ैन मोड में ऑफकोर्स यहाँ पे मिलते हैं आपको फ़ैन के स्पीड, तो फर्स्ट, सेकंड, उसके बाद में थर्ड और उसके बाद में फोर्थ।
और इसका जो फोर्थ वाला जो फ़ैन स्पीड है दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। Believe me, this is as good as जो पेडेस्टल फ़ैन होता है या जो फर्राटा फ़ैन होता है उसके जैसा है। तो आप इसको बिल्कुल बेझिझक जो है एक फ़ैन की तरह यूज़ कर सकते हैं and you can use this as a replacement of your ceiling fan और टेबल फ़ैन। तो ये चीज़ अगर आपके पास में है तो आपको इस फैसिलिटी का फ़ायदा जो है लेना चाहिए और फ़ैन मोड का आपको यूज़ करना चाहिए। अब फ़ैन मोड के साथ में क्या मिलता है, देखिए सबसे पहले तो मैं इसकी जो गति है वो कम करूं ताकि नॉइज़ जो है वो कम आए। और फ़ैन मोड के साथ में आप क्या-क्या चीज़ें कंबाइन कर सकते हैं। ओके, तो फ़ैन मोड के साथ में आप स्विंग लगा सकते हैं दोनों। देखिए ये दोनों भी स्विंग अवेलेबल हैं। तो आप अगर चाहते हैं कि आपका जो फोर वे स्विंग है वो भी साथ में चले तो आप फ़ैन मोड में फोर वे जो स्विंग है वो लगा सकते हैं। इसके अलावा आप फ़ैन मोड को जो है विंड फ्री के ऊपर डाल सकते हैं। तो विंड फ्री जो है ये एक स्पेशल मोड है, इसमें जो स्विंग फ्लैप है ये बंद हो जाता है और इनडायरेक्ट हवा जो है वो यूनिट आपकी ओर भेजता है। तो आपके चेहरे पे जो है डायरेक्ट हवा नहीं आती, इनडायरेक्ट हवा आती है। और इस मोड के ऊपर हम आगे जैसे वीडियो आगे प्रोग्रेस होगा उसके ऊपर हम डेडिकेटेड सेक्शन में बात करेंगे। तो अभी ये जो विंड फ्री मोड है ये आपको मिलता है। इसके अलावा आपको और क्या मिलता है, इसके अलावा आपको मिलता है टाइमर। तो आप अगर इस एसी को किसी एडवांस फ़ैन की तरह चलाना चाहते हैं तो आपको ऑन टाइमर, ऑफ टाइमर ये भी मिल जाता है। ये सारे जो सेक्शन है ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल हम बात कर रहे हैं फ़ैन मोड की। तो फ़ैन मोड में हमें क्या मिला, हमें मिले अलग-अलग जो है स्पीड, इसके अलावा हमें मिले टाइमर, हमें मिले स्विंग के फीचर और साथ में मिला विंड फ्री का मोड। तो दोस्तों ये सैमसंग के जो अलग-अलग जो मोड है, ड्राई मोड है, फ़ैन मोड है, बहुत ही अच्छी तरह से बनाए हुए हैं और फुल फीचर्ड मोड है। तो इनके साथ में जो ये एडिशनल फीचर है इनको आप कंबाइन कर सकते हैं। And by watching this video I can understand कि आपको ये जो फ़ैन मोड है ऑलरेडी थोड़ा बहुत पसंद तो आने लगा होगा, क्योंकि ऑफकोर्स ये जो इसका जो फ़ैन है ये एडवांस्ड है। भाई आपको एक रिमोट मिल जाता है, सोफे पे बैठे बैठे फ़ैन चलाइए, टाइमर के साथ फ़ैन चलाइए, विंड फ्री मोड पे फ़ैन चलाइए, तो रुकना क्यों है, फ़ैन मोड बिंदास चलाइए। ओके, अभी हम चलते हैं आगे एंड what is next. तो आगे हम जैसे ही आएंगे दोस्तों ये आ गया ऑटो मोड। अब ये जो ऑटो मोड है इसके कई सारे जो नाम हैं वो होते हैं। इसको कई बार ए आई मोड कहा जाता है या फिर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मोड है वो कहा जाता है। लेकिन दोस्तों मैं ये मानता हूँ कि ये जो एसी है भले आजकल इतने ज़्यादा एडवांस्ड हो चुके हैं, इसमें कई सारे जो सेंसर हैं ये आ चुके हैं, लेकिन ये जो फ़ैन मोड है दोस्तों देखिए अभी इसने जो फ़ैन है ये इतना तेज़ चलाया है कि इसको समझ में नहीं आ रहा है कि हम यहाँ पे क्या काम कर रहे हैं, हम वीडियो बना रहे हैं यूट्यूब के लिए और जो तेज़ नॉइज़ है वो आ रही है इस फ़ैन में से। तो I generally do not recommend this fan जो ऑटो मोड है, और ये जो ऑटो मोड है इसको मैं पर्सनली यूज़ नहीं करता हूँ। अगर आपको पसंद आता है तो आप जो ऑटो मोड है इसको यूज़ कर सकते हैं। ऑटो मोड के अंदर एटलीस्ट इतना अच्छा है कि जो टेम्परेचर है उसको आप चेंज कर सकते हैं आपके हिसाब से। तो अगर आपको ठंडी ज़्यादा पड़ रही है ऑटो मोड में तो आप टेम्परेचर बढ़ा दीजिए, लेकिन हमारा जो प्रॉब्लम है देखिए फ़ैन का ये जो सेटिंग है ये अलाउ नहीं कर रहा है, तो फ़ैन को मैं स्लो नहीं कर पा रहा हूँ और फ़ैन जो है वो बहुत ही तेज़ी से जो हवा की बौछार है वो मेरे ऊपर लगा रहा है। So I will now exit this mode और ये मोड जो है मेरे काम का नहीं है। अगर आपको पसंद आता है तो आप चला सकते हैं, बाकी मैं नहीं चलाता हूँ। ओके, अभी हम आ गए हैं वापस हमारे फेवरेट कूल मोड में। तो आइए बात करते हैं कि कूल मोड के साथ में यहाँ पे ये जो एडिशनल फीचर्स हैं ये हमें क्या-क्या मिलते हैं। तो गाइस जैसे कि हमने पहले बात की, जो कूल मोड है इसके अंदर आपको टेम्परेचर मिलता है, स्विंग फ्लैप के एडजस्टमेंट मिलते हैं, फ़ैन का ऑप्शन मिलता है। थोड़ा सा मैं बढ़ा देता हूँ और जो स्विंग है ये भी लगा देता हूँ ताकि जो एयर है वो मेरी ओर आए, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने के लिए जो है काफ़ी मेहनत लगती है और काफ़ी गर्मी भी होती है। तो मेरी मेहनत अगर आपको पसंद आती है तो लाइक एक बार ज़रूर कीजिए। अब हम देख लेते हैं कि ये जो एडवांस चीज़ें हैं भाई ये क्या है। ये this is the magic button. इसमें सैमसंग ने कई सारे जो एडवांस जो फीचर हैं वो डाल दिए हैं। ओके, तो सबसे पहले आपको मिलता है ये, देखिए अब मेरा जो सेकंड कैमरा है उस पर आपको दिख रहा होगा, इसका जो स्विंग फ्लैप है ये बंद हो गया है और हमारा एसी जो है ये चला गया है विंड फ्री मोड के अंदर। अब विंड फ्री मोड के अंदर आप देखिए जो फ़ैन है ये ऑटो पे चला गया है, तो फ़ैन जो है वो आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, फ़ैन ऑटोमेटिक के ऊपर चला जाएगा, लेकिन जो टेम्परेचर है ये आप कंट्रोल कर पाएंगे। अगर आपको एसी ठंडा करना है, गर्म करना है, जो भी आपका प्रेफरेंस है वो आप कर सकते हैं। अब समझते हैं कि ये विंड फ्री मोड करता क्या है और इसको कब हमें यूज़ करना चाहिए। दोस्तों ये जो विंड फ्री मोड है, जैसा कि आपने कैमरे पे देखा स्विंग बंद हो गया है, मतलब एयर का जो थ्रो है, जो डायरेक्ट एयर है वो आपके चेहरे के ऊपर नहीं आएगा। और जनरली जब एसी जो है वो चलाया जाता है, कई लोगों का ये कंप्लेंट होता है कि एसी चलाने से जो है मेरा सर दुखता है या फिर स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, स्किन के प्रॉब्लम्स होते हैं, एसी सहन नहीं हो पाता है due to strong air flow. अब उन लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन यहाँ पे सैमसंग लेके आया है, that is wind free mode. अब विंड फ्री मोड के अंदर जो हवा है वो इनडायरेक्टली इसके जो 23,000 जो माइक्रो होल्स हैं उसमें से होके आती है, तो जो इसका जो ब्रीज़ है ये आपको डायरेक्टली हिट नहीं करेगा, लेकिन ये पूरे रूम के अंदर जो इसकी ठंडक है उसको ये फैला देगा। तो ओवरऑल ये जो ऑप्शन है ये बहुत ही एक प्लेजेंट एनवायरनमेंट जो है ये क्रिएट करता है। और ये जो मोड है इसको जनरली आप रात को सोते समय इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा ये जो मोड है ये फ़ायदेमंद रहता है। तो ये हो गया विंड फ्री मोड। ओके, इसके बाद में अभी हम आते हैं ये वाले बटन की ओर। तो ये क्या है? ओके, तो मैं जो विंड फ्री मोड है इसको हटा देता हूँ और जैसे ही हम विंड फ्री मोड को हटाएंगे इसका जो स्विंग फ्लैप है ये खुल जाएगा और ये नॉर्मल ऑपरेटिंग मोड के अंदर आ जाएगा। तो मैं अभी जो स्विंग है इसको वापस लगा देता हूँ ताकि एयर का डायरेक्शन हमारी ओर भी आए। अब ये जो सिंबल है, अब देखिए पावर का एक प्लग बना हुआ है और यहाँ पे लिखा है पाँच। तो दोस्तों ये जो चीज़ है ये इसकी actually five in one convertible mode का ये स्विच है। मतलब पावर अगर आप बचाना चाहते हैं या फिर अगर आप पावर को बढ़ाना चाहते हैं, ठीक है, दोनों चीज़ें इसमें पॉसिबल हैं। पावर को घटाना या फिर बढ़ाना, दोनों भी इसमें पॉसिबल है, वो आप कर सकते हैं इस बटन का यूज़ करके। तो सबसे पहले हम इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पे आ गया एट्टी परसेंट। अब ये एट्टी परसेंट क्या है गाइस, ये जो एटी परसेंट लिखा आ रहा है ये हमारे कंप्रेसर को कहता है कि कंप्रेसर महाशय आपकी जो स्पीड है, जो घूमने की गति है, अगर फॉर एग्जांपल आपका जो कंप्रेसर है नॉर्मली हज़ार आरपीएम पे चलता है, सिर्फ एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, तो वो जो है अभी 800 आरपीएम के ऊपर घूमने लगेगा, मतलब 80 परसेंट पे जो लिमिट है वो लग जाएगी। इसके बाद में हम इसको एक और बार दबाएंगे तो यहाँ पे आएगा 60 परसेंट, मतलब 600 आरपीएम तक ही कंप्रेसर जो है ये चलेगा। अगेन अगर हम 40 करेंगे तो 400 आरपीएम, समझ गए आप मेरे एग्जाम्पल से क्या होता है, ठीक है। इसके बाद में अगर हम एक और बार दबाएंगे तो 120 परसेंट, मतलब 100 परसेंट से भी ऊपर। तो ये एक तरह से इसका ओवरक्लॉकेबल मोड होता है। कंप्रेसर की गति जो है 120 परसेंट कर देता है, मतलब 20 परसेंट और ज़्यादा बढ़ा देता है। आइए एक एक करके बात करते हैं कि ये जो मोड है ये हमें कब यूज़ करने चाहिए और इनका फ़ायदा क्या रहता है। दोस्तों एसी जब हम रात को लगा के चलाते हैं, जब एक बार हमारा जो रूम है वो चिल्ड हो जाता है, उसके बाद में आप इसको 80 परसेंट मोड के ऊपर डाल सकते हैं। और इसका फ़ायदा ये होगा कि इसकी वजह से आपके जो बिजली का जो बिल है उसमें आपको सेविंग देखने को मिलेगी। उसके बाद में ये जो 60 परसेंट मोड है दोस्तों, अगर आपका रूम अच्छे से सील्ड है, अगर प्रॉपरली सील्ड है, हाँ मेरे रूम जो है वो एक्सेप्शनली सील्ड होते हैं, आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा अगर आपको सीखना है। और सील्ड रूम के फ़ायदे भी कई सारे होते हैं। तो आपका रूम अगर अच्छे तरह से सील किया हुआ है, रूम ऑलरेडी कूल हो चुका है, अगर ठंडा हो चुका है एक बार, और रूम के अंदर दो ही लोग हैं, तो आप इसको 60 परसेंट के ऊपर डाल के चला सकते हैं, जिसकी वजह से इसका जो वाटेज है ये कम हो जाता है, मतलब बिजली में सेविंग आपको देखने को मिलती है। और आपको अगर प्रैक्टिकली देखनी है कि ये जो मोड है क्या ये हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं, इससे कुछ एक्चुअली होता है या नहीं होता है, तो पावर मीटर जो है लगा के मैंने काफ़ी बढ़िया टेस्टिंग की है और उसका एक डिटेल वीडियो मैंने बना के यूट्यूब पे अपलोड किया है। डिस्क्रिप्शन या आई बटन में जाके देखिए, काफ़ी मस्त वीडियो है, आपको देखने में अच्छा लगेगा। तो ये जो सारे मोड है ये बाकायदा हमने टेस्ट किए हैं और ये काम करते हैं। इसके बाद में हम आते हैं इस सैमसंग विंडफ्री की most aggressive power saving mode, that is forty percent. तो ये जो कंप्रेसर है इसको कहता है कंप्रेसर महाशय आपकी जो गति है चालीस परसेंट से ऊपर ना लेके जाएं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हज़ार आर पी एम के ऊपर नॉर्मली कंप्रेसर चलता होगा, चार सौ के ऊपर आ जाएगा, ये इसका मैक्सिमम लिमिट रहेगा। तो फोर्टी परसेंट का जो यूज़ है वो आपको तब करना है अगर आप रूम में जो है वो अकेले हैं, कूलिंग के आपको ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, डायरेक्ट सनलाइट नहीं है रूम पे, रात का वक्त है, अगर इस तरह के कुछ कंडीशंस बने हुए हैं और आपका जो रूम है वो ऑलरेडी चिल हो चुका है, उसमें ठंडक आ गई है, तो आप इसको 40% के ऊपर डाल के बहुत ही तगड़े पावर सेविंग का बेनिफिट ले सकते हैं। ओके, अभी हम चलते हैं दोस्तों दूसरे डायरेक्शन में। सो व्हाट इज़ द दूसरा डायरेक्शन? तो दूसरा डायरेक्शन इज़ हायर परफॉर्मेंस। अभी हमने देख लिया हायर पावर सेविंग, अभी हम देखते हैं कुछ परफॉर्मेंस। तो नेक्स्ट मोड इज़ 120%। दोस्तों ये जो भी लेटेस्ट अभी कन्वर्टेबल एसी आ रहे हैं ये ओवरक्लॉकेबल कंप्रेसर के साथ में आ रहे हैं। जो एलजी का आता है वो 110% मतलब 10% जो है उसको बढ़ा सकता है, लेकिन सैमसंग ने यहाँ पे 120% का मोड दिया है, मतलब ये 20% जो कंप्रेसर की गति है उसको बढ़ा सकता है। और ये जो मोड है ये कुछ लिमिटेड टाइम के लिए चलता है, लेकिन ये जो मोड है ये बहुत ही ज़बरदस्त मोड है। ये मोड आपको कब यूज़ करना है, देखिए कई बार ऐसा होता है कि जब हम बाहर से जो है घर पे आते हैं और रूम जो है वो काफ़ी हॉट हो जाता है और हमें ऐसा लगता है कि यार ये एसी तो काम ही नहीं कर रहा है, इसकी जो क्षमता है वो कम पड़ रही है। अगर आपको ऐसा लगता है तब आप क्या कर सकते हैं कि 120% का ये जो मोड है इसको डाल सकते हैं। ये इंस्ट्रक्ट करता है कि ये जो कंप्रेसर महाशय हैं आज अपने जॉब पे ना ये ओवर टाइम करने वाले हैं, तो ये ओवर टाइम वाला जो मोड है इसमें ये बिजली ज़्यादा लेगा लेकिन आपका काम कर देगा और काफ़ी तेज़ी से आपका जो रूम है इसको ये कूल कर देगा। तो ये हो गया 120% मोड या फिर ओवरक्लॉकेबल मोड। इसको मैं ओवरक्लॉक कहता हूँ, अलग-अलग नाम से जो है इसका जो है नाम इसको दिया जाता है। इसको बूस्ट मोड भी कहते हैं, इसको टर्बो मोड भी कहते हैं। ओके, ठीक है। अभी हम चलते हैं हमारे रेगुलर 100% का जो मोड है, जब हम लेते हैं तब यहाँ पे जो 100% है ऐसा नहीं लिखा आता, सिंपली टेम्परेचर जो है ये लिखा हुआ आता है। तो टेम्परेचर में जो है रिकमेंडेड सेटिंग्स जो है मेरे फेवरेट 26 के ऊपर मैं डाल दूंगा। मैं जनरली मैं एसी जो है 26 27 पे चलाता हूँ और इसकी वजह से पावर सेविंग मुझे देखने को मिलते हैं। मैंने कई सारे एसी टेस्ट किए हैं। आई बटन में आपको एक डेढ़ टन के एसी का कंप्लीट डिटेल टेस्टिंग मिल जाएगा। देखिए 26 27 पे जो सेविंग है वो किस तरह से होती है। ओके, इसके बाद में अगर हम नीचे आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है फ़ैन मोड आपको मिलता है, जिससे फ़ैन की गति कम ज़्यादा होती है। और मेरा वीडियो अगर आप पूरा देख रहे हैं ध्यान से तो आप कहेंगे सर ये तो आपने कई बार समझा दिया, अभी ये वापस फ़ैन मोड क्यों? गाइज इसके अंदर कुछ और छुपा हुआ है। देखिए यहाँ पे नीचे कुछ लिखा है छोटे छोटे हैंडराइटिंग में। तो ये एक तरह से शॉर्टकट बनाया है सैमसंग ने और ये शॉर्टकट बहुत ही अच्छा है। मैं आपको लगा के बताता हूँ होता क्या है। तो इसको जो है आपको थ्री सेकंड तक दबाना है। देखिए मैंने दबाया, ओके, और यहाँ पे हो गया जादू। ओके, तो जो टेम्परेचर है वो निकल गया। फ़ैन यहाँ पे अपने आप जो है वो हाई स्पीड के ऊपर आ गया, बिल्कुल टॉप स्पीड के ऊपर जो है ये आ गया और यहाँ पे लिखा हुआ आ गया फास्ट। अब ये जो मोड है इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, आप टेम्परेचर चेंज नहीं कर सकते। हालांकि स्विंग अगर आपको लगाने हैं तो ये लगा सकते हैं, फ़ैन स्पीड आप चेंज नहीं कर सकते और एक्चुअली ये सब चेंज करने की ज़रूरत भी नहीं है। तो ये वाला जो मोड है, जो फास्ट मोड है, इसको चलाने की ज़रूरत कब है ये हम समझ लेते हैं। दोस्तों मान ली मान लीजिए कि आप जो है वो बाहर से आए हैं, बिल्कुल पसीने में आप तरबतर हो चुके हैं, आपका जो रूम है ये गर्म हो चुका है, उसके ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आती है, दीवारें तप गई है और आप हो गए हैं परेशान। तो इतने सारे मोड की कि आप झंझट करते बैठेंगे कि आप ये चेक करेंगे, ओहो इसको हम है ना ये 120 पे डालेंगे, फिर टेम्परेचर हम इतना इतना रखेंगे। नहीं ना, इतना सब नहीं करेंगे। आप क्या करेंगे, ये जो बटन है सिंपली इसको आप तीन सेकंड दबाइए, रिमोट साइड में रखिए और रिलैक्स कीजिए। So this is the benefit of fast button. अब ये जो फास्ट बटन है इसको अलग अलग नामों से कहा जाता है, इसको आप टर्बो भी समझ सकते हैं, लेकिन ये जो चीज़ है ये कई सारे काम जो है एक साथ आपके कर देता है और एक तरह से नो टेंशन वाला ये बटन है। तो आपको ये बटन जो है दबाना है, रिमोट साइड में पटकना है और रेस्ट करना है। So this is the feature of fast button और ये जो फास्ट बटन है ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पर्सनली पसंद आया। आइए इसको हम एग्जिट करते हैं। तो एग्जिट करने के लिए आप जो है मोड का बटन दबा सकते हैं, जिससे ये एसी वापस कूल मोड के अंदर आ जाएगा। हाँ, इसमें एक बात जो है वो मुझे अच्छी नहीं लगी, देखिए यहाँ पे कुछ गड़बड़ करता है सैमसंग। ओके, अगर आपको याद होगा जब हम कूल मोड की बात कर रहे थे पिछली बार, तब हमने उसको सेट किया था 26 पे, लेकिन जैसे ही हम मोड चेंज करते हैं, दूसरा कोई फीचर यूज़ करते हैं और कूल मोड में वापस जाते हैं, तब ये बाय डिफ़ॉल्ट आ जाता है 24 के ऊपर। एक और बार हम डेमो लेते हैं, देखिए कर दिया 27, आपके सामने एसी किया बंद। ओके, अब ये जब ऑन होगा देखिए 24 के ऊपर आ गया। अब I don't know why, क्योंकि सैमसंग जो है इतने बड़े बड़े जो है एसएसडी बनाता है, रैम स्टिक्स बनाता है, थोड़ी मेमोरी इसमें डालनी चाहिए थी कि नहीं। ओके, तो ये जो है कूल मोड का जो सेटिंग है ये याद नहीं रखता है और बाय डिफ़ॉल्ट ये 24 पे आ जाता है और बहुत ही तेज़ फ़ैन स्पीड के ऊपर जो है ये ऑन होता है। तो यहाँ पे of course there is some room for improvement. यहीं पे अगर मेरा एलजी का अगर एसी रहता, जी हाँ एलजी का मैंने ड्यूल इन्वर्टर का जो एसी है उसका भी मैंने इसी तरह से काफ़ी डिटेल्ड Remote Guide बनाया है, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन या आई बटन में मिल जाएगा, जाके देखिए अगर एलजी है आपके पास में। तो ये जो एक मेमोरी है ये इसमें होनी चाहिए थी कि अगर हम 24 के ऊपर इसको सेट कर रहे हैं तो वो उसी स्पीड के ऊपर चलना चाहिए। तो मेरा जो एलजी का था उसका बिहेवियर कुछ इस तरह से है, लेकिन जो सैमसंग का है ये डायरेक्टली 24 के ऊपर वापस आ जाता है। तो इस तरह से ये थोड़ा सा मुझे अनोइंग यहाँ पे लगता है। ओके, तो आइए हम चलते हैं हमारे फेवरेट सेटिंग के ऊपर। 26 कर दिया और जो स्विंग जो मोड है ये हमने लगा दिए। अभी हमने सीख लिया ये जो है फास्ट वाला ऑप्शन। अभी हम सीख लेते हैं टाइमर। तो टाइमर जो है वो किस तरह से लगाना है इसकी हम बात कर लेते हैं। तो जब भी आप टाइमर लगाएंगे, देखिए यहाँ पे ये जो ऑप्शंस हैं ये ब्लिंक कर रहे हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है ज़ीरो ज़ीरो एच आर। तो एच आर का क्या मतलब है? एच आर मतलब घंटे, आवर्स, ठीक है। दोस्तों कुछ जो रिमोट होते हैं उसके अंदर यहाँ पे एक्चुअली एक क्लॉक होता है, मतलब क्लॉक जो है उसकी सेटिंग आपको देनी होती है और क्लॉक सेट करने के बाद में आप जो टाइमर है वो क्लॉक से चलाते हैं। इस रिमोट में इस तरह से कोई भी झंझट नहीं है, ये डायरेक्टली जो आवर्स हैं मतलब जो घंटे हैं उसमें जो है ये चलता है। तो देखिए यहाँ पे जो है कुछ ऑप्शंस ब्लिंक कर रहे हैं, देखिए I will go again, बातों बातों में ये जो डिस्प्ले है ये बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पे ये ब्लिंक कर रहा है ऑन। अब ये जब ब्लिंक कर रहा है तब एक्चुअली ये हमें पूछ रहा है कि जो ये एसी है क्या आपको इतने इतने घंटों के बाद में ऑन करना है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि आप जाइए यहाँ पे ऑन में, ये वाले जो कीज़ हैं इसको आप यूज़ कीजिए। तो ये जो यहाँ पे नंबर्स हैं ये चेंज होंगे और ये जानबूझ के मुझे नंबर ज़्यादा दबाने पड़ेंगे बात करते वक्त, अदरवाइज़ ये इससे बाहर <laughs> निकल जाएगा। There are these weird annoyances when you make YouTube videos, isn't it? ठीक है, अब एक और ऑब्जर्वेशन आप देखिए, यहाँ पे जब आप स्टार्टिंग में देखेंगे तब ये आधे आधे घंटे के इंटरवल से चलेगा, तो डेढ़ घंटा, दो, ढाई, फिर तीन के बाद में आप जाएंगे तब ये फिर डायरेक्टली एक एक घंटे के इंटरवल में चलेगा, तो सात आठ इस तरह से चलेगा। और ये जो बटन है इसको अगर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तब ये जो इसका काउंटर है ये बढ़ते रहेगा। मैक्सिमम जो ये जाता है ये 24 के ऊपर जाता है और बाद में ये ज़ीरो हो जाता है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे एक घंटे के बाद में जो एसी है इसको मुझे ऑन करना है, तो मैंने यहाँ पे लिया वन और फिर ये सेट वाला जो बटन है इसको दबा दिया। तो यहाँ पे क्या हुआ देखिए, ये जो ऑन वाला जो यहाँ पे जो सिंबल है ये सेट हो गया, मतलब ये यहाँ पे स्टेबल हो गया। तो हमने जो भी यहाँ पे इसको टाइम दिया था उतने घंटों के बाद में जो एसी है ये ऑन हो जाएगा। टाइमर में यहाँ पे ऑन का जो फीचर है वो हमने देख लिया। उसके बाद में हम देख लेते हैं टाइमर ऑन ऑफ। ओके, तो मान लीजिए कि आपको जो है आप एसी चला रहे हैं, अगर आप फॉर एग्जांपल बच्चों के रूम में एसी चलाते हैं, भाई बच्चे जो हैं तीन घंटे पढ़ाई करने वाले हैं, तीन घंटे के बाद में ये जो बच्चे हैं एसी को ऑन छोड़ देंगे और खेलने के लिए चले जाएंगे और बिल जो है वो आपके पास में आ जाएगा लंबा चौड़ा। तो ऐसी सूरत में आप क्या कर सकते हैं, टाइमर यूज़ कीजिए। बच्चों को पहले से ही तीन घंटे चार घंटे का जो टाइमर है वो लगा के दीजिए। अगर तीन का मैं लगाता हूँ, सेट दबाता हूँ, देखिए ऑफ यहाँ पे जो है ये स्टेबल हो गया है और तीन घंटे जो है ये एसी चलेगा, उसके बाद में जो है ये ऑफ हो जाएगा। ठीक है, अभी हम बात कर लेते हैं कि ये जो टाइमर है ना सर, ये मैंने गलती से लगा दिया, अभी इसको हटाना है मुझे। और यहाँ पे कहीं पे भी आपको टाइमर ऑफ का जो बटन है वो नहीं दिखेगा, कहीं नहीं है सैमसंग के अंदर है। तो इसका जो करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा यूनिक है, मैं आपको बताता हूँ क्या करना होता है। तो टाइमर में आप जाइए, ऑन टाइमर तो लगाया नहीं हमने, ठीक है, इसको छोड़ देंगे अभी हम, हमें ऑन नहीं करना है अभी, हमें मॉडिफाई करना है ऑफ टाइमर और इसको हमें हटाना है। तो इसको ख़त्म करने के लिए आपको क्या करना है कि एक्चुअली इसका जो टाइम है इसको आपको लेके आना है ज़ीरो पे और फिर दबाना है सेट। मतलब जैसे ही इसका जो ये काउंटर है आप ज़ीरो करेंगे तो जो टाइमर है ये हट जाएंगे आपके। ओके, मैं एक और बार करके बता देता हूँ क्योंकि I can understand this can be complicated for some people. तो सबसे पहले मैं जो ऑन टाइमर है ये लगाता हूँ, भाई आधे घंटे में एसी ऑन होगा, सेट हो गया। ओके, ऑन यहाँ पे स्टेबल हो गया, मतलब ऑन टाइमर सेट हो गया। अभी मैं सेट करता हूँ ऑफ टाइमर और मैं यहाँ पे लगा देता हूँ एक घंटा और इसको कर देता हूँ सेट। ओके, और अभी जो डिस्प्ले है इसके ऊपर आप देखिए ऑन और ऑफ दोनों भी जो टाइमर है दोस्तों ये सेट हो चुके हैं और अभी इन दोनों को जो है हमें कैंसिल करना है। तो कैंसिल किस तरह से करेंगे, जाइए टाइमर में, ओके, यहाँ पे जाइए ऑन में, इसके ऊपर जो डिजिट है इसको ज़ीरो कीजिए, सेट दबाइए, निकल गया ऑन। इस तरह से आप कोई एक भी निकाल सकते हैं। मान लीजिए हमें सिर्फ ऑन निकालना है, भाई ऑन तो हमने मैन्युअली कर लिया तो ऑन में हटा देता हूँ लेकिन ऑफ रहने देता हूँ। तो इस तरह से आप ऑफ या ऑन का एक, इसमें से एक कोई भी जो टाइमर है उसको हटा सकते हैं। अगर दोनों हटाने हैं, process is the same. Timer में जाइए, जब ये ऑफ ब्लिंक करेगा इसके जो डिजिट्स हैं वो आप ज़ीरो कीजिए और सेट दबा दीजिए, टाइमर निकल गए। ओके गाइस, जब तक मैं जो है आपको टाइमर सिखा रहा था और अगर आपकी नज़रें काफ़ी तेज़ हैं तो आपने देखा होगा कि टाइमर बटन के अंदर यहाँ पे एक और छोटा जो फीचर है ये छुपा हुआ है और इसका नाम है स्लीप मोड। अब इसको भी अलग-अलग नामों से जो है वो जाना जाता है। कुछ लोग इसको गुड नाइट मोड कहते हैं, कुछ लोग गुड स्लीप कहते हैं या नाइट मोड कहते हैं। तो ये स्लीप मोड जो है ये एक्चुअली टाइमर के फीचर के अंदर ही छुपा हुआ है। जनरली दूसरे जो रिमोट होते हैं उसमें कहीं तो एक बटन होता है कोने में स्लीप का, लेकिन इसमें जो है इसके अंदर दिया हुआ है। तो आइए इसको समझते हैं कि क्या होता है। तो ये जो टाइमर बटन है इसको अगर आप इस तरह से रिपीटेड दबाते हैं तो ये यहाँ पे चेंज होता है। ओके, तो ये आ गया स्लीप। अब बाय डिफ़ॉल्ट ये ले रहा है आठ घंटे की स्लीप। आप इसको यहाँ पे मैक्सिमम कर सकते हैं और मैक्सिमम ये जाता है बारह घंटे तक। और मेरे दोस्त अगर आप बारह घंटे की नींद अगर आप ले सकते हैं ना तो आप सुपर लकी हैं, ठीक है, व्हाटएवर, इसी बात के ऊपर एक लाइक हो जाए। ओके, तो यहाँ पे जो है इसका जो बिहेवियर है वो कुछ बातों में टाइमर जैसा है लेकिन कुछ बातों में काफ़ी अलग है। तो समझते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे टाइमिंग इसको देना है कि कितना जो आवर्स है वो आपको स्लीप आप लेने वाले हैं। अगर आप छोटी स्लीप लेने वाले हैं आफ्टरनून में, अगर आप पावर नैप लेने वाले हैं तो आप एक घंटे दे सकते हैं। कई लोग जो है दोपहर को सोते हैं, सिएस्ता कहा जाता है इसे, तो सिएस्ता अगर आप लेने वाले हैं तो आप एक घंटे का जो टाइमर है, जो स्लीप मोड है, sorry timer and sleep is different, तो एक घंटे का जो स्लीप मोड है वो आप लगा सकते हैं। अब बातें करने करने में जो डिस्प्ले है वो निकल गया है, so let me go again. तो मैं यहाँ पे जाता हूँ टाइमर स्लीप और यहाँ पे जो है मैं एक ऑप्शन मैं पिक कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल तीन घंटे जो है वो मैं लगाता हूँ और सेट कर देता हूँ। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक छोटा सा जो है वो चांद का जो सिंबल है वो आ गया है। और एसी का जो डिस्प्ले है उस पर अगर आप ध्यान से देखें तो एसी के खुद के डिस्प्ले के ऊपर भी एक छोटा सा जो चांद का जो सिंबल है वो आ गया है। मतलब हमारा जो स्लीप मोड है ये यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। तो स्लीप मोड में आप क्या कर सकते हैं, देखिए तो स्लीप मोड के अंदर दोस्तों कुछ फीचर जो हैं ये बंद हो जाते हैं। ये देखिए ये नहीं चल रहा है और साथ में जो फ़ैन स्पीड है ये नहीं चल रहा है, फ़ैन जो है ये ऑटो पे चला गया है। तो स्लीप मोड क्या करता है और sleep mode and timer mode में डिफरेंस क्या है। ओके, तो दोस्तों स्लीप मोड का जो काम है वो है आपके ह्यूमन बॉडी के रिक्वायरमेंट के हिसाब से टेम्परेचर देना। दोस्तों जब भी हम सोते हैं तब हम क्या करते हैं कि एसी जो है बिल्कुल ठंडा करके सोते हैं, भाई 23 के ऊपर हम सोते हैं और जैसे ही हमें नींद आती है तो रात को जो है बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म है वो स्लो होता है, बॉडी की एक्टिविटी कम होती है, तो हमें जो कूलिंग की जो रिक्वायरमेंट है वो भी कम हो जाती है। फिर क्या होता है कि रात को जो है वो ठंडी पड़ने लगती है, हमें मोटा कंबल लेना पड़ता है। अब एक साइड से आप यहाँ पे पैसे दे के मतलब बिजली का बिल भर के आप यहाँ पे कूलिंग करवा रहे हैं, दूसरे एंड से आप यहाँ पे कंबल ले रहे हैं, तो यहाँ पे फ़ायदा क्या हुआ? तो फ़ायदा आपका होगा अगर आप यूज़ करेंगे स्लीप मोड। तो स्लीप मोड में क्या करता है कि जब आप फॉर एग्जांपल 23 पे लगा के अगर आप सोते हैं और इसका जो टाइमिंग अगर आप लेते हैं फॉर एग्जांपल 8 घंटे की अगर आप स्लीप लेने वाले हैं, मैं इसको 8 कर देता हूँ, लेट्स सेट दिस, ओके. तो 8 घंटे अगर आप स्लीप लेने वाले हैं तो ये क्या करेगा कि धीरे धीरे जो टेम्परेचर है उसको बढ़ाएगा और ये जो टेम्परेचर का इंक्रीज़ है ये 1 से लेकर 3 डिग्री के बीच में ये करेगा, डिपेंडिंग ऑन द रिक्वायरमेंट. तो यहाँ पे अगर आप 23 लगा के सोए हैं तो 1 घंटे के बाद में क्या होगा, ये 24 हो जाएगा, उसके बाद में ये 25 हो जाएगा, फिर 26 हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से जो है ये स्लीप मोड चलता है और ये आपके ह्यूमन बॉडी के रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया जाता है ताकि आपको कंफर्ट जो है वो ज़्यादा मिले। लेकिन मेरी अगर मैं मानूँ तो मैं क्या करूँगा कि मैं ये जो स्लीप मोड है इसको कैंसिल करूँगा। साथ में आप सीख लीजिए कैंसिल किस तरह से करना होता है। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा इसमें और अगेन ये जो डिजिट्स हैं इसको मैं बिल्कुल ज़ीरो के ऊपर लगा दूँगा और जैसे ही ये ज़ीरो के ऊपर जाएगा इसका जो फंक्शन है ये ख़त्म हो जाएगा। देखिए यहाँ से ये जो स्लीप मोड का जो सेटिंग है वो चला गया। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे एज़ यूजुअल सोते वक्त ही जो एसी का जो टेम्परेचर है पहले से उसको 26 या 27 कर दूंगा। तो यहाँ पे कोई स्लीप मोड की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि यार रात को नींद नहीं आ रही है और एसी की जो रिक्वायरमेंट है वो हमें ज़्यादा है, तो आप यहाँ पे जो एसी है अगर 23 पे चलाते हैं, 24 पे चलाते हैं, तब आप स्लीप मोड का जो यूज़ है वो ज़रूर कीजिए ताकि आपको नींद अच्छी आए, कंफर्ट बना रहे और साथ में जो बिजली का सेविंग है वो भी आपको मिले। अब ये वाला जो बटन है ये मैंने दबा दिया है और देखिए यहाँ पे डिस्प्ले के ऊपर कई सारे जो ऑप्शंस हैं ये ब्लिंक करने लग गए हैं। अब आप ये वाले जो कीज़ हैं ये दोनों, इनका यूज़ करके ये जो ऑप्शन है इसको आप चेंज कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे आगे पीछे जा सकते हैं इस तरह से, या फिर ये जो ऑप्शन का बटन है इसी बटन को आप अगर बार बार दबाएंगे तो ये इसके जो ऑप्शन है देखिए ये यहाँ पे डिस्प्ले, फिर ये फास्ट पे चला गया, फिर क्वाइट, इस तरह से जो है ये चेंज होने लगेगा। तो ये आपके ऊपर है, आप ये कीज़ यूज़ कीजिए या फिर इस बटन को आप रिपीटेडली दबाइए। अब देखते हैं एक एक करके कि यहाँ पे ऑप्शन क्या है। तो सबसे पहले है फास्ट मोड, इसको मैं कर देता हूँ सेट।
ये वाला शॉर्टकट याद है आपको? तो ये और ये एक ही है, तो ये आपके ऊपर है, आप यहाँ पे शॉर्टकट से करना चाहेंगे या फिर ऑप्शंस में जाके फास्ट मोड जो है वो सेट करना चाहेंगे। तो अगेन मैं यहाँ पे अगर इसको हटाना है, ऑप्शंस में जाइए, ये ब्लिंक करेगा। अगर ब्लिंक कर रहा है मतलब ये पूछ रहा है कि ये आपको क्या करना है, इसको ऑन या ऑफ करना है आपको। अगर ये यहाँ पे ऑन है, ऑप्शन में जाइए, ब्लिंक करेगा, दबा दीजिए। ओके, फास्ट वाला जो ऑप्शन है वो बंद हो गया। फास्ट मोड का जो एक्सप्लेनेशन है वो मैंने आपको यहीं पे दे दिया है, ये वही चीज़ है। उसके अलावा देखिए नेक्स्ट यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा मोड है, that is known as quiet mode. मैं यहाँ पे लेता हूँ क्वाइट मोड और इसको कर देता हूँ सेट। और दोस्तों ये जो मोड है ये एक बहुत अच्छा मोड है and this mode is absolutely perfect for the conditions like currently here, क्योंकि हम जो है यहाँ पे बात कर रहे हैं, यूट्यूब का वीडियो बना रहे हैं, अगर वॉइस ओवर आप कर रहे हैं तो ये जो मोड है ये क्या करता है कि आपका जो फ़ैन मोटर है, देखिए यहाँ पे ऑटो आ गया, मतलब इसको ये बहुत ही स्लो कर देता है। साथ में जो कंप्रेसर की गति है ये भी थोड़ी सी स्लो हो जाती है, तो बहुत ही क्वाइटली जो ये आपका एसी है ये चलता है। और आपके अगर बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, स्टडीज़ अगर कर रहे हैं, या फिर ऑफिस एनवायरनमेंट में कोई ऐसी मीटिंग चल रही है बड़ी, तो वहाँ पे आप ये जो क्वाइट मोड है इसका यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा मोड यहाँ पे दिया हुआ है। अभी हम ये क्वाइट मोड को हटा देते हैं तो ये ब्लिंक कर रहा है, press the set and it is gone. अभी हम फ़ैन हमारे हिसाब से रख सकते हैं, अपने मर्ज़ी के मालिक एज यूजुअल। ओके, ठीक है, अभी हम जाते हैं आगे और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आया है यूजेज। मैं दबाता हूँ, कुछ दिखा आपको? Did you notice anything? अगर नहीं दिखा तो मैं एक और बार बताता हूँ। दोस्तों हमारे ये जो एयर कंडीशनर हैं, एक तो ये बिजली काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम करते हैं और हमें चिंता लगी रहती है कि ये बिजली कितनी कंज्यूम कर रहा है। अब बिजली जब ये कंज्यूम करते हैं तब इनको नापने के लिए हम क्या करते हैं कि जनरली कोई अच्छा जो है पावर मीटर लेते हैं या फिर कोई मल्टीमीटर ढूंढते हैं कि यार देखा जाए। लेकिन दोस्तों अभी ये जो सैमसंग के लेटेस्ट एसी हैं इसमें जो पावर कंजम्पशन है, मतलब जो इसके बिजली के यूनिट हैं, ये आप इसी के अंदर देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो है जाता हूँ और मैं ये जो यूजेज है इस पर क्लिक करता हूँ और एसी का जो खुद का डिस्प्ले है उस पर देखिए 0.1, ये रिमोट पे नहीं आएगा, ये एसी के ऊपर ही आएगा। और 0.1 जो यूनिट है ये इसने कंज्यूम किए हैं अभी तक। अब ये इतने कम इसलिए हैं कि हमने कई बार जो एसी है उसको ऑन ऑफ किया है, इसलिए ये कम आया है। अगर आप रात भर चलाएंगे तो मॉर्निंग में आप इसको जाके चेक कर सकते हैं, तब ये बिजली के जो यूनिट है इसको ये बताएगा। और मैं ये कहूँगा कि हाँ, ये इतना ज़्यादा भी एक्यूरेट नहीं है, लेकिन एक अच्छा खासा अंदाज़ जो है वो आपको मिल जाएगा कि हमारा एसी बिजली कितनी कंज्यूम कर रहा है। तो यहाँ पे आप आपके एसी का जो पावर कंजम्पशन है, जो किलोवाट आवर्स हैं, वो देख सकते हैं। ओके, तो ये हो गया यूजेज। एक बार आपको मैं बता देता हूँ, ये मैंने दबाया और देखिए यहाँ पे आ गया 0.1। इसके अलावा दोस्तों दूसरे यहाँ पे फीचर हैं और दूसरा यहाँ पे फीचर कई बार पूछा जाता है, दैट इज़ बीप. ओके, अभी जब भी हम एसी के ऊपर जब कोई भी ऑप्शन यूज़ कर रहे हैं, जैसे मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ, तो इसमें से जो है बीप बीप की आवाज़ आती है।
लेकिन ये जो फीचर है इससे आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए ये हो रहा है ना, this is this is very annoying sometimes at night, क्योंकि हो सकता है बच्चे सो रहे हैं पास में और ये बार बार ये इस तरह से बीप करेगा तो आपको अनॉय करेगा, नींद उड़ सकती है। तो इसके लिए आपको जाना है ऑप्शंस में, बीप के ऊपर आप यहाँ पे जाइए, सेट दबाइए। अभी देखिए ये जो रिमोट है इसका जो जो भी फीचर्स आपको करने हैं ये बिल्कुल साइलेंट हो जाएंगे और बीप जो है वो हट जाएगा। अभी जो बीप है उसको वापस हमें लाना है तो again the process is same, beep blink कर रहा है, सेट दबाइए और हमारा ये प्यारा सा जो बीप है <laughs> ये वापस आ चुका है। तो आज के एक्सप्लेनेशन में ये जो बीपिंग है ये मिलेगी आपको। ओके, उसके अलावा नेक्स्ट, तो नेक्स्ट यहाँ पे क्या है दोस्तों, this is again very interesting. यहाँ पे है क्लीन, इसको मैं जैसे ही दबाता हूँ आप देखिए यहाँ पे लिखा आ गया क्लीन। ओके, अब ये जो क्लीन मोड है इसका काम करने का तरीका थोड़ा मिस्टीरियस है और कई लोगों को जो ये क्लीन मोड है ये समझ में नहीं आता और इसमें दो तरह के कन्फ्यूजन होते हैं। एक तो हमें ऐसा लगता है कि हमने क्लीन मोड लगा दिया, अब ये एसी जो है ना ये क्लीन कर रहा है, तो हम क्या करते हैं कि एसी चलाते रहते हैं चलाते रहते हैं, फिर पता चलता है अरे यहाँ तो कुछ हुआ ही नहीं। ओके, और दूसरे तरह के ये लोग होते हैं उनको ऐसा लगता है कि मैंने यहाँ पे क्लीन किया लेकिन एसी में तो कुछ हो ही नहीं रहा है, तो अब ये क्लीन मोड मेरा ख़राब हो गया है। तो गाइस ऐसा नहीं है, ये जो क्लीन मोड है इसको यूज़ करने का तरीका ऐसा है कि आप इसको जो है ऑन कीजिए, आप जाइए यहाँ पे, आप इसको ऑन कीजिए सेट दबा के, ठीक है, क्लीन आएगा। इसके बाद में आपको ये जो एसी है इसको ऑफ़ करना है। देखिए अब जैसे ही एसी को मैंने ऑफ़ किया, डिस्प्ले के ऊपर कुछ डिजिट्स आने लगे, कुछ परसेंटेज आने लगा, जैसे वन परसेंट, टू परसेंट। तो ये जो डिस्प्ले है ये आगे चलते जाएगा, ये कम्प्लीटली नाइन्टी नाइन परसेंट तक ये जाएगा। और यहाँ पे एक्चुअली बैकग्राउंड में ये जो एसी है ये क्या कर रहा है कि जैसे हमने बात की कि जो एसी का जो एवेपोरेटर कॉइल होता है दोस्तों, उसके ऊपर जो है नमी आती है, उस पर मॉइस्चर आता है और उस मॉइस्चर की वजह से इसके अंदर कई सारे जो बैक्टीरिया हैं, जो वायरसेस हैं, ये पनपने लगते हैं और इसकी वजह से हमारे एसी के अंदर से जो है गंदी बदबू आने लगती है या फिर इसमें से जो फाउल ओडर आती है। और ये जो सारे वायरस बैक्टीरिया हैं दोस्तों, ये ऑफ कोर्स हमारे एसी के अंदर एक बहुत ही अनहेल्दी एनवायरनमेंट जो है वो क्रिएट करते हैं। तो ये जो क्लीन ऑप्शन है ये क्या करता है कि आपके अंदर के जो कॉइल्स हैं उसको ये फ़ैन चला के ड्राई करता है, मतलब ये एक तरह से ब्लो ड्राई का काम करता है और आपके ये जो कॉइल्स हैं इसको ये कम्प्लीटली ड्राई कर देगा ताकि कोई स्मेल वगैरह जो है वो ना आए। तो अगर आपके एसी में से स्मेल वगैरह आने लगती है और हर मानसून में आपको इस तरह से प्रॉब्लम आती है, ओडर आने लगती है, तो आई विल रिकमेंड कि ये जो क्लीन वाला जो ऑप्शन है इसको आप आ, हर हफ्ते यूज़ कीजिए, एवरी संडे आप यूज़ कीजिए ताकि आपके जो कॉइल्स हैं ये ड्राई रहें और इस तरह के जो बैक्टीरिया के जो ग्रोथ है ये आपके एसी में ना हो पाए। दूसरे यहाँ पे एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप दे दूं, अगर आप कहीं बाहर जाने वाले हैं, मान लीजिए आप घर जो है उसको लॉक करके कहीं वेकेशन पे जा रहे हैं, तो ये जो क्लीन ऑप्शन है इसको यूज़ कीजिए और फिर आप बाहर जाइए, ताकि उसके अंदर जो भी एसी में जो गंदगी होगी, जो कॉयल के ऊपर जो मॉइस्चर होगा वो निकल जाएगा और आठ दस दिन जब आप बाहर जाएंगे तब उसके अंदर कोई नेस्टी सरप्राइज़ आपके लिए रेडी नहीं होगा। गाइज़, हम बात जो है वो कर रहे थे क्लीन मोड की और इसी के बीच में जो है वो लाइट चली गई थी। तो क्लीन मोड से रिलेटेड कुछ और बातें जो है मैं करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे हम जो क्लीन मोड है इसमें वापस जाते हैं, तो ये मैं सेट कर देता हूँ और डिस्प्ले के ऊपर आप देखिए यहाँ पे सी वन जो है वो लिखा हुआ आ चुका है। और क्लीन मोड चलाने के लिए एज़ यूजुअल जो एसी है इसको बंद करना पड़ेगा हमें, और जैसे ही हम बंद करेंगे ये डिजिट्स जो है वो आने लगेंगे। लेकिन इसमें से जो ये जो इसका प्रोसेस चलता है ये पंद्रह से बीस मिनट तक जो है ये प्रोसेस चलता है। और आप कहेंगे कि सर अभी ये प्रोसेस चलते जा रहा है, अभी मुझे अर्जेंटली बाहर जाना है, तो मैं ये क्या करूँ, इसको क्या हम हटा सकते हैं? तो जी हाँ, इसको हम हटा सकते हैं। आपको क्या करना है, ये जो पावर बटन है इसको आप दबाइए और देखिए हमारा जो एसी है ये नॉर्मल वर्किंग मोड में आ गया है। और फिर इसको आप जो नॉर्मली जिस तरह से ऑन ऑफ करते हैं, देखिए अभी जब हमने ऑफ़ किया तो ये क्लीन मोड में नहीं गया, अब ये नॉर्मल इसकी जो वर्किंग है इसमें आ गया है। तो कुछ इस तरह से आप ये पावर बटन का यूज़ करके जो है क्लीन मोड को आप हटा सकते हैं। और ये जैसे ही आप बंद करेंगे दोस्तों, और बंद करने के बाद में जब आप ऑप्शन में जाएंगे तब यहाँ पे एक कंफ्यूजिंग चीज़ जो है वो आपको दिखती है, दैट इज़ क्लीन, और इसके पास में होता है वॉश। तो वॉश जो है दोस्तों ये कम्प्लीटली डिफरेंट चीज़ है, मैं आपको बताता हूँ वापस। तो ये जो चीज़ है this is known as freeze wash technology, और इसका जो काम करने का तरीका है वो काफ़ी अलग है। और ये जो चीज़ है this thing deserves its own dedicated video, और मैंने जो है ये वीडियो बना रखा है। आप आई बटन या डिस्क्रिप्शन में जाके जो फ्रीज वॉश टेक्नोलॉजी है उसका वीडियो आप जाके देखिए। तो फ़िलहाल के लिए अभी ये जो क्लीन का जो फंक्शन है और जो वॉश का जो फंक्शन है इसके बीच में आपको जो कंफ्यूज है वो नहीं होना है, दोनों भी अलग अलग चीज़ें हैं। आइए जो एसी है इसको ऑन कर लेते हैं। भाई लाइट चली गई थी तो रूम काफ़ी जो है गर्म हो गया है, तो एसी हम चला देते हैं और फिर देखते हैं कि इसमें और ऑप्शंस हमको क्या मिलते हैं। तो यहाँ पे और ऑप्शन की अगर हम बात करें तो जैसे हमने देख लिया, ये ऊपर के देख लिए यूजेज बी क्लीन, इसके बाद में आता है फ़िल्टर रिसेट। गाइस इसके जो ऊपर के जो डस्ट फिल्टर हैं जब ये गंदे हो जाते हैं तब एसी जो है ये डिटेक्ट करता है, और कई बार इसका जो डिस्प्ले है उसके ऊपर सी एफ यानी कि क्लीन फ़िल्टर ऐसा जो है वो लिख के आता है। अब ऐसा अगर लिख के आता है तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे ऑप्शन में जाना है और ये जो फ़िल्टर रिसेट वाला जो ऑप्शन है इसको आपको यहाँ पे ओके करना है। तो जो सी एफ वाला जो आपका रिमाइंडर है ये आपका निकल जाता है। लेकिन आपको ऐसे नहीं कि आलसी होके सिर्फ यहाँ से जो है हमने हम इसके अंदर गए और यहाँ से हमने रिमाइंडर निकाल दिया। गाइज़ ये जो चीज़ है ये सिर्फ आपका जो रिमाइंडर है उसको निकालेगी, ये फ़िल्टर थोड़ी ना अपने आप साफ़ कर देगी। तो फ़िल्टर जो है ये एक्चुअली आपको हाथ से ही साफ़ करने पड़ेंगे। तो जब भी ये रिमाइंडर आता है बाकायदा आप जो फिल्टर है वो साफ़ कीजिए और साफ़ करना काफ़ी आसान है as long as you know the correct process. तो करेक्ट प्रोसेस क्या है उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके जो विंड फ्री पैनल है और जो डस्ट फिल्टर है दोनों मैंने उस वीडियो में बताए हैं, आप जाके देखिए। तो इस तरह से आप जो ये सी एफ का जो रिमाइंडर है इसको आप निकाल सकते हैं। आइए अभी हम आते हैं लास्ट ऑप्शन की ओर एंड द लास्ट ऑप्शन यहाँ पे लिखा आया है दैट इज़ डिस्प्ले. मैं सेट करता हूँ, देखिए कुछ हुआ गाइस, एसी के ऊपर जो डिजिट्स आ रहे थे, जो डिस्प्ले आ रहे थे वो चले गए। अब कई बार ऐसा होता है कि हम हमारे जो बेडरूम को मूवी थिएटर बना के हम बिल्कुल डार्क करके मूवी देखते रहते हैं, या फिर कई लोगों की जो स्लीप है वो इतनी सेंसिटिव होती है कि जो एसी का जो एलईडी डिस्प्ले है इसकी वजह से भी हमें जो है आँखों में चुभन होती है, हमें नींद नहीं आती है। तो ये जो ऑप्शन है इसको यूज़ करके आप जो एसी का डिस्प्ले है इसको ऑफ़ कर सकते हैं। और डिस्प्ले को वापस लाने के लिए आप अगेन यहाँ पे जाइए, डिस्प्ले ब्लिंक करेगा, सेट कीजिए और हमारा जो ये डिस्प्ले है ये हंसी खुशी जो है वापस आ गया है। And I would like to thank Samsung कि यहाँ पे एटलीस्ट यहाँ पे जो नाम है ये अच्छा दिया है, डिस्प्ले लिखा है, क्योंकि कई सारे एसी के अंदर यहाँ पे जो नाम है ये कम्प्लीटली गलत होता है। नाम यहाँ पे वो डिमर लिख देते हैं या डिमिंग फीचर लिख देते हैं और जब हम ये यूज़ करते हैं एक्चुअली कुछ डिम नहीं होता है, डिस्प्ले ऑफ होता है। तो नाम जो है यहाँ पे प्रॉपरली सही दिया है सैमसंग ने। अभी हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसे स्पेशल फीचर्स की जो कि यहाँ पे कहीं पे भी मेंशन नहीं है, इन मेनूज़ के अंदर भी नहीं है और यहाँ पे भी नहीं है। तो ये फीचर्स कौन से हैं? ओके, तो यहाँ पे कुछ एडिशनल फीचर्स आपको मिलेंगे इस बटन पे। तो ये जो टाइमर वाला जो बटन है ये वाला, इसको अगर आप दबा के लॉन्ग प्रेस करेंगे तो एसी के ऊपर देखिए यहाँ पे क्या होगा। तो इसको आपको कुछ देर दबाना है और यहाँ पे लिखा आया एपी, रिमोट पे भी आया, एसी के ऊपर भी आया। तो एपी का मतलब होता है एक्सेस पॉइंट। तो ये एपी जो फीचर है जब आप वाईफाई से इस एसी को कनेक्ट करते हैं तब जो ये आपको ये जो फीचर है एपी वाला ये आपको यूज़ करना है। कई लोग वाईफाई से कनेक्ट करने की ट्राई करते हैं लेकिन एसी वहाँ पे दिखता ही नहीं है। तो आपको ये जो ऑप्शन है इसको आपको यूज़ करना है। उसके बाद में ये जो वाईफाई का जो आ, इसका आपका डिस्कवरी है वो हो पाएगा और बाद में जो ये एसी है ये पेयर होगा। इसको वापस लॉन्ग प्रेस करेंगे तो एपी का जो फीचर है वो निकल जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा एसी। तो वाईफाई से अगर आप पेयर कर रहे हैं तो ये देखिए, और आप अगर चाहते हैं कि मैं वाईफाई के लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना के आपको दूं तो मुझे कमेंट करके आप बताइए। तो ये हो गया एक चीज़। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आता है स्मार्ट इंस्टॉलेशन। तो स्मार्ट इंस्टॉलेशन में आपको क्या करना है कि पावर, मोड और सेट, ये तीनों बटन आपको एक साथ दबाने हैं। लेकिन इसका जो डेमो है वो मैं आपको इस वीडियो में नहीं दूंगा क्योंकि डेमो ऑलरेडी मैंने इसका जो रिव्यू वाला जो वीडियो है उसमें दे रखा है, तो वहाँ पे जाके आप इसको देख सकते हैं स्मार्ट इंस्टॉलेशन क्या है। अब वीडियो एंड करने से पहले हम देख लेते हैं एक मज़ेदार ट्रिक। तो ये जो सेट बटन है ना, इसको मैं थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करता हूँ और देखिए आप यहाँ पे क्या होता है।
तो यहाँ पे इसका जो टेम्परेचर है दोस्तों ये चेंज होके फ़ारेनहाइट में आ गया है। अब इंडिया में जनरली हम सेल्सियस यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आपके कोई एनआरआई दोस्त आपके पास में जो है वो आ रहे हैं रुकने के लिए, तो ये वाला जो ऑप्शन है इसको यूज़ करके आप आपके दोस्तों को जो है इम्प्रेस कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं जो है इसको वापस डिग्री सेल्सियस के अंदर जो है वो लगा देता हूँ। दोस्तों इसी तरह के सैमसंग विंडफ्री के रिलेटेड अगर आपको और भी वीडियोस देखने हैं तो आपके स्क्रीन के ऊपर कुछ बढ़िया कार्ड्स आएंगे, उन कार्ड के ऊपर क्लिक करके जो है आप और भी ज़्यादा डिटेल्ड वीडियोस की ओर जा सकते हैं, दूसरे वीडियोस देख सकते हैं। Take care and have a nice day guys.